Rahul Vaidya ने नॉमिनेशंस का डिस्कशन किया। जी हाँ, सलमान खान के सामने पहली बार इस सीजन में नॉमिनेशंस हुए और सलमान खान ने साफ तौर पे कहा कोई इस कमरे में जो बात हो रहा है उसे डिस्कस नहीं करेगा। Rahul Vaidya ने नॉमिनेशंस का डिस्कशन किया। क्या बिग बॉस Saza denge? क्या होगा मामला, किससे डिस्कस किया, क्या है पूरी बात, बात करेंगे इस वीडियो में। अगर सब्सक्राइब नहीं किया जल्दी से कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दीजिए। पिछले हफ्ते रुबीना, अभिनव, जैस्मिन और एली, इन चारों को नॉमिनेशंस की बात करने के लिए आ, सज़ा दी गई, उनको दंडित किया गया और नॉमिनेट किया गया। जबकि जैस्मिन ने, वो बेचारी, इसलिए बेचारी कह रही कि वो सिर्फ उस कॉन्वर्सेशन में थी, वो उनको मना कर रही थी कि नहीं नहीं आप ये बात नहीं, जैसा होगा, उसकी गलती नहीं थी, वो नॉमिनेट, वो एविक्ट हो गई। बाकी तीन जन जिन्होंने कैजुअल टॉक्स किए थे नॉमिनेशंस के बारे में, वो नॉमिनेट थे। Rahul Vaidya बच गए थे, जबकि Rahul Vaidya ने पिछले हफ्ते भी नॉमिनेशन की बात की थी। इस हफ्ते उसके पहले भी उन्होंने उन्होंने वो और एली कंटिन्यूस गेम डिस्कस करते हैं। अब आज सलमान खान ने कहा कि आप लोग जो भी बात डिस्कस कर रहे हैं बाहर नहीं बताएंगे नॉमिनेशंस की बात। राहुल और एली साथ में अंदर गए, निक्की और अर्शी में से सिलेक्ट करना था। राहुल पता नहीं कैसे कन्विंस हो गए, हालांकि वो कन्विंस नहीं थे मगर दोस्ती के दो राहे पर खड़े थे। उनको आ, अंदर से न चाहते हुए भी उन्होंने आपसी सहमति दिखाने के लिए अर्शी को हाँ कहा, मगर बाहर आकर उनके मन में गिल्ट था और वो गिल्ट क्लियर, क्योंकि कहीं ना कहीं उनका और निक्की का एक कनेक्ट बन रहा है, एक अच्छी दोस्ती है उन दोनों में, आ, गेम के नाते जो भी ऊपर नीचे होता है मगर दोनों में एक दोस्ती है। तो ऐसे में जब ये डिस्कशंस होने लगे बाहर, राहुल ने निक्की से नॉमिनेशन डिस्कस किया। उन्होंने कहा कि मैं तुझसे ये जानना चाहता हूँ कि तू मुझ में और तुझ में और रुबीना में, तो तू रुबीना को ऑब्वियसली सिलेक्ट करेगी, मगर तेरा सेकंड प्रायोरिटी मैं हूँ क्या? निक्की स्मार्ट निकली। निक्की ने कहा मैं इस बारे में बात नहीं करना चाहती, मैं गेम खेलूंगी, मैं अपना गेम नहीं बिगाड़ना चाहती। इसने अपना गेम नहीं बिगाड़ना चाहती, ये अर्शी कॉन्टेस्ट में कहा। लेकिन राहुल ने यह भी कहा कि दोस्ती की वजह से मेरे, तेरे और मेरे उसकी वजह से मेरी और अली की दोस्ती खराब हो रही है। तो कहीं ना कहीं वहाँ पूरी नॉमिनेशन प्रक्रिया की का जिक्र हो रहा था, नॉमिनेशन में जो हुआ उसका जिक्र राहुल कर रहे थे। हालांकि निक्की ने कुछ नहीं कहा मगर राहुल ने उसका जिक्र किया। सवाल यह है कि क्या बिग बॉस राहुल को इसके लिए Saza denge? पर राहुल तो इस हफ्ते ऑलरेडी नॉमिनेटेड हैं, मगर घर में नॉमिनेशन डिस्कस करना एक क्राइम है जिसको लेकर के लगातार हर across the seasons Bigg Boss सज़ा सुनाते आए हैं। मगर इस सीज़न में सिलेक्टिव तरीके से पिछले हफ्ते चार लोगों को सज़ा सुनाई गई और उनमें से एक जो बेकसूर थी जिसने नॉमिनेशंस का डिस्कशन अवॉइड किया था वो घर से बाहर निकल गई और बाकी तीन लोग पूरे हफ्ते नॉमिनेटेड थे। हाई रेटेड कंटेंट देखने मिला वो अलग बात है, लेकिन अब क्या Rahul Vaidya नॉमिनेटेड होंगे? नॉमिनेट तो हो चुके हैं, क्या उनको कोई और सज़ा मिलेगी? तो क्या इस घर में नॉमिनेशन का जिक्र खाली रुबीना अभिनव या एली करते हैं तब वो नॉमिनेट होते हैं, जैस्मिन तब नॉमिनेट होती है, बाकी लोग नहीं होते हैं। आप क्या सोचते हैं इस बारे में ज़रूर बताएं, बने रहें हमारे साथ।